अगले चार दिन तक यलो अलट जारी रहेगा, उतरकाशी, चमूली, inherent जारी है, बागेश्वर में भी बारिश्वर, बरफबारी की समभावना है, तो देखे अब जाती हुई सर्दी कहीं न कहीं अपने साथ जाड़ा लेकर आई है वो तरकाशी चमोली पिथाउरागड की अगर बात करें तो यहाँ पर अलट जारी कर दिया गया और बागेश्वर में भी बारिश और बरहबारी की संभावना जताई गई है उत्राखण में बारिश और रोला वरिष्ट्री का अलट जारी किया गया है और कुछी महीनों में अभी चारधा मियातरा भी शुरू होने जा रही है रदेश के वादियों की बात करें तो एक बार फिर से उपरी इलाके सफेद चादर से ढख चुके है यह बड़ी खबर आपको हम बता रहे हैं उत्राखण में बारिश और रोला वरिष्ट्री का अलट है खबर पर अधिक जानकारी के साथ समाधाता नासिर हमारे साथ जोड़ चुके हैं नासिर जी जानना चाहेंगे आपसे क्योंकि यह देखे बारिश और जो उला वरिष्टी हो रही है इसका क्या असर पड़ेगा किसानों पर देखे मौसम में लगातार बदला हो रहा है और मौ Examples महोन में जास में एक बार से पुरूँन मानचेता आया कि कि किढर दिनों से गरंबाद कें तो पिजिए मेरे बें जुभातार तामन बहरा है जो पुरुवानुमान जताया गया है, उसमें यह कहा गया है, है आदिये दो जुनियों दैस्य को उत्राखन के पहाडी जन्पथ है, वहां पर क्रीजगों के बारिस और ओरला वरस्थी हो रहे है, तो ज़का पर बारिस और ओरला वरस्थी देराओदी हुए है, और अधर जो बारिष और जो ओला वरस्ती है उससे कहीं कुछ फ़स्टों को नुक्सान होगा इसलिए उसका इंतजामात पहले किसानों को कर रहे ना चाहिए और साथ ही साथ चुकि तापमान बढ़ रहा है फिर बारिश हो रही है फिर ठेंड़ हो रही है तो इन चीजों से जो लोगों है उनको बचना से ही क्योंकि अगर ऐसा नहीं होगा तो जाहे तो आने वाली कुछ बिमारियां इसकी वज़े से गह सकते करी तापमान बढ़ रहा है कभी घट रहा है